Hi everyone, welcome back to RR cooking channel. मैं हूँ आपकी होस्ट रूपाली। तो आज बनाएंगे हम बढ़िया सी मिर्च रेसिपीज़, यानी यहाँ दो रेसिपीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ। जैसे कि पहले हम बनाएंगे भरवा मिर्च, जो कि एकदम बढ़िया सी स्टफिंग के साथ आपको मिलेगी। उसी स्टफिंग का यूज़ करते हुए हम दूसरी मिर्च यानी कि दही मिर्च रेसिपी भी यहाँ बनाना सीख जाएंगे। तो दोनों रेसिपी बहुत ही आसान है, घर के सामान से ही हम बनाने वाले हैं। तो वीडियो यहाँ पूरा एंड तक ज़रूर देखें। भरवा मिर्च बनाने के लिए हमें इस तरह की मिर्च लगेगी, जिसे हम potato mirch भी कहते हैं। ये मार्केट में आसानी से मिल जाएगी, या फिर आपके पास ये रेगुलर वाली बड़ी मिर्च होती है, ये भी आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ हमें एक काम करना है, पहले तो इसे सेंटर से कट करना है, जैसे कि हम यहाँ मसाले भरेंगे तो आसानी हो। वैसे तो ये मिर्च फीकी होती है, इसमें बिल्कुल तीखापन नहीं होता है, लेकिन इसमें हम थोड़ा सा नमक लगा लेंगे ताकि खाते समय बढ़िया सा स्वाद मिले। तो इसी तरह से सारी मिर्च को मैं नमक लगा लूँगी। फिर अगली प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में तीन बड़े से चम्मच oil डाल दिया है। Oil गर्म होते ही जीरे का तड़का लगा लिया है और एक कप यहाँ besan डाल दिया है। Besan को हमें करीबन दो मिनट के लिए ही भूनना है, ज़्यादा ना भुने। फिर इसमें हम और ingredients ऐड करेंगे, जैसे कि आधा कप यहाँ मैंने पीसा हुआ मूंगफली यूज़ किया है, इसे भी करीबन एक मिनट तक भुने। फिर आधा कप यहाँ हमें नारियल यूज़ करना है, जो कि कद्दूकस कर लिया है मैंने, इसे भी अच्छे से रोस्ट कर ले। यहाँ हम स्टफिंग बना रहे हैं, तो स्टफिंग बनाने के लिए अच्छा सा स्वाद चाहिए, इसके लिए अदरक लहसुन का पेस्ट यहाँ एक चम्मच डाल दीजिए। फिर कुछ मसाले इसमें हम डालेंगे, जिससे जो स्वाद आएगा वो बहुत ही बढ़िया आएगा। इस समय आप देख सकते हैं जो कलर है besan का ये बदल चुका है और जो कोई लम्स हैं ये हम अच्छे से मैश कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी, इसे अच्छे से मिला लें। फिर आगे जो मसाले ऐड करने हैं उसमें सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच यहाँ सौंफ पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच Hing, स्वादानुसार नमक ऐड करें। फ्रेंड्स, हमने मिर्च को पहले ही नमक लगाया है, इसके लिए नमक यहाँ कम ही यूज़ करें। ये सारे मसाले और ingredients अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसमें हम डालेंगे एक बड़ा सा नींबू का रस, क्योंकि यहाँ हमें जो चटपटा सा स्वाद चाहिए ये नींबू से मिल जाएगा। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप आमचूर पाउडर या थोड़ा सा यानी कि एक चम्मच दही भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप स्टफिंग कितनी बढ़िया सी यहाँ हमारी बन चुकी है। बस इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो इसमें लाल मिर्च भी आप ऐड कर सकते हैं, मैंने यहाँ ऐड नहीं की है। और एक बात फ्रेंड्स, ये जो स्टफिंग है यहाँ मैंने ज़्यादा मात्रा में बनाई है, क्योंकि यहाँ मैं आपको दो टाइप की मिर्च इसी स्टफिंग का यूज़ करते हुए बनाना सिखाऊंगी। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं।
तो बस इस तरह से ये जो स्टफिंग है ये हाथों से अच्छे से मिक्स कर ले ताकि हर एक मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। बस आगे हमें ये स्टफिंग मिर्च में भर देना है और भरते समय इस तरह से जैसे कि हम पूरा मसाला इसमें भर रहे हैं और प्रेस करे जा रहे हैं ताकि कोई मसाला यहाँ बाहर ना निकले। नींबू के रस से ये थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर होता है, ये आसानी से बैठ जाता है। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और दो बड़े से चम्मच oil डाल दिया है और ये हमारी जो भरवा मिर्च है ये बिल्कुल रेडी है। oil गर्म होते ही इसमें हम रख देंगे वन बाय वन करके सारी मिर्च। मिर्च आप देख सकते हैं साइज़ में बड़ी है, स्टफिंग अच्छी खासी इसमें बैठ जाती है और इसलिए ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। कढ़ाई का साइज़ यहाँ बड़ा है, इसके कारण इसमें सात मिर्च आराम से बैठ जाती है। अब इसका लीड हम लगा लेंगे और दो मिनट के बाद हम चेक करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा बदल चुका है। अब इसे हम पलट देंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से पक जाए और खाने में और स्वादिष्ट लगे। तो ये देख सकते हैं आप, इसे हम इस तरह से पलट देंगे और मसाला यहाँ बिल्कुल नीचे नहीं आएगा क्योंकि हमने स्टफिंग जो की है ये अच्छे से प्रेस करते हुए की है। तो ये कलर ही बता रहा है कि ये वन साइड से कुक हो चुकी है और दूसरे साइड से हम इसे अच्छे से पकने देंगे, जिसके लिए मैंने दो मिनट के लिए ढक्कन लगा लिया था। और इसके बाद मैंने चेक किया है तो यहाँ आप देख सकते हैं पूरी मिर्च जो है अच्छे से फ्राई हो चुकी है। ऊपर का जो छिलका आप देख रहे हैं ये बता रहा है कि ये पूरी कुक हो चुकी है, लेकिन ये अंदर से पूरी मसालेदार है। ऊपर से भी इसे मसालेदार करना है तो थोड़ी सी स्टफिंग जो मैंने बचा के रखी थी ये इसमें डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स इसे भी हम अच्छे से कोटिंग कर लेंगे ताकि जो मिर्च का स्वाद है ये अंदर से भी और बाहर से भी उतना ही बढ़िया लगे। तो ये देख सकते हैं हमारे भरवा मिर्च। तो इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ, पराठों के साथ और खिचड़ी के साथ तो इसका मज़ा खाने में और भी दुगना हो जाता है। बनाने में बहुत ही आसान है। साथ में जो भी ingredients हमने यहाँ यूज़ किए हैं ये सारे घर में ही अवेलेबल होते हैं, तो यहाँ कोई परेशानी नहीं है। तो जल्दी से फटाफट से भरवा मिर्च की रेसिपी ट्राई करें। और एक बात फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगती है लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, तो यहाँ लाइक बटन जल्दी से जल्दी प्रेस कर दीजिए। तो साइड में मैंने तीन मिर्च और बचा के रखी है क्योंकि मुझे दूसरी रेसिपी भी आपको बतानी है। तो यहाँ ये मिर्च मैं इस तरह से काट लूँगी बड़े साइज़ में। और एक कढ़ाई रख दी है जिसमें oil मैंने दो चम्मच डाले हैं और जीरे का तड़का भी लगा लिया है। जीरे को अच्छे से या चटकने दे, फिर डालेंगे ये मिर्च। मिर्च को दो मिनट के लिए फ्राई होने दे, जब तक इसका कलर ना बदल जाए तब तक इसे फ्राई होने दे। और इसमें डाल देंगे एक बड़ा सा चम्मच लाल मिर्च। यहाँ मैंने लाल मिर्च यूज़ की है, ये आप ध्यान रखें। फिर इसमें हमें डालना है दही, जैसे कि मैं बड़े से दो चम्मच यहाँ दही ऐड करने वाली हूँ।
आप चाहें तो यहाँ नींबू भी ऐड कर सकते हैं या फिर आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दही से इसका स्वाद और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया मिलता है। दही यहाँ जैसे ही मेल्ट होना स्टार्ट कर दे, दो मिनट के लिए इसे ढक दीजिए। फिर दो मिनट के बाद अगर इसे चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं यह जो कलर है ये बदल चुका है, साथ में मिर्च भी पक चुकी है। इस समय हमें ऐड करना है यहाँ हमारा जो स्टफिंग हमने पहले बना के रखा था वो सिर्फ तीन चम्मच ही मैंने ऐड किया है, ज़्यादा ना ऐड करें क्योंकि यह मिर्च सिर्फ मैंने तीन ही यूज़ की है। इसे मिला ले। इसमें बेसन होने के कारण ये अच्छा खासा गाढ़ा बन जाएगा और मसाले जो हमने स्टफिंग में डाले हैं इससे बढ़िया सा स्वाद, वो भी दही के साथ, यानी कि खट्टा, तीखा और थोड़ा चटपटा सा। तो ये रेसिपी भी आप ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बनाने में तो बहुत ही आसान है। जैसे कि मैंने पहले भी कहा है, स्टफिंग अगर आप बना के रखोगे, स्टोर करोगे तो ये बहुत दिन चल जाता है क्योंकि हमने इसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं किया है। तो ये हो गई है गर्मा गर्म सी मिर्च की सब्ज़ी। ये दिखने में जितनी माउथ वाटरिंग है उतनी ही ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो फ्रेंड्स, दोनों रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो रेसिपी आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ में अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी प्रकार से जो अन्य रेसिपीज़ मैं आपके सामने लाती रहूँगी वो आप तक ज़रूर पहुँचे। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में जो कि इसी प्रकार से कुछ अलग, कुछ स्वादिष्ट और कुछ बढ़िया मिलेगा। तब तक के लिए bye bye, take care.
Please subscribe RR cooking and press the bell icon for notification of new videos. Thank you.